अगर आप यूट्यूबर हैं या नहीं भी हैं तो भी आपके मन में ये प्रश्न घूमता होगा कि यूट्यूब आपको 1000 व्यूज़ के कितने रुपए देता है। तो मैं आपको सही से बताता हूँ कि यूट्यूब आपको 1000 व्यूज़ के कितने रुपए देता है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं एक लाइव प्रूफ आपको दिखा देता हूँ। तो मैं आपको दो वीडियोस को लाइव दिखाता हूँ कि 1000 व्यूज़ का यूट्यूब आपको कितना पैसा देता है। दोनों वीडियोस की लेंथ अलग है, व्यूज़ लगभग बराबर ही हैं, एक एक हज़ार के आसपास दोनों के ही व्यूज़ हैं, लेकिन दोनों वीडियोस की लेंथ अलग अलग है। आप ये ऊपर वाला जो वीडियो देखेंगे इसकी लेंथ तेरह मिनट इकतालीस सेकंड की है और जो उससे दूसरे नंबर का जो है वो उसकी छब्बीस मिनट तेईस सेकंड है। तो मैं आपको पहले ऊपर वाला दिखाता हूँ कि इसकी इनकम कितनी है एक हज़ार व्यूज़ पर। तो मैंने इसको खोला और एनालिटिक्स में गया, तो यहाँ देखिए कि इसका एस्टिमेटेड रिवेन्यू छियालीस दशमलव उनचास रुपये दिखा रहा है। मैं इसको लाइफ टाइम करता हूँ तो इतना ही दिखाएगा, छियालीस दशमलव उनचास रुपये। तो मैं इसके आपको व्यूज़ भी दिखा दूँ कि कितने व्यूज़ हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं कि इसके एक हज़ार उनतालीस व्यूज़ हैं, तो लगभग एक हज़ार व्यूज़ ही हैं। तो एक हज़ार व्यूज़ पर यूट्यूब ने इसको छियालीस दशमलव उनचास रुपये इसका मतलब पेमेंट मुझे दिया है। तो इसके बाद मैं बात करूं तो इस वीडियो में ये भी बता दूं कि इस वीडियो की लेंथ है तेरह मिनट इकतालीस सेकंड की। अब मैं बात करता हूं एक और वीडियो की जिसकी लेंथ है छब्बीस मिनट तेईस सेकंड। तो इसको मैं आपको दिखा रहा हूं कि इसका कितना इनकम हुआ है इतने ही व्यूज़ में। देखिए व्यूज़ लगभग लगभग बराबर ही हैं, इसके एक हज़ार सतासी व्यूज़ हैं, तो वो काउंट लगभग एक हज़ार व्यूज़ ही हम समझ सकते हैं। तो एक हज़ार व्यूज़ में इसने इसमें क्या हुआ है आप देख सकते हैं कि इकसठ दशमलव इक्यानवे रुपये। तो आप उस उस वीडियो को देखिए, इस वीडियो को देखिए, उसमें छियालीस रुपये थे, इसमें इकसठ रुपये हैं और व्यूज़ लगभग दोनों के बराबर हैं। तो इसका मतलब ये है कि यूट्यूब हर वीडियो को एक जैसा पे मतलब रुपए नहीं देता है, ये कुछ फैक्टर्स पर अलग-अलग निर्भर करता है। जैसा कि आपने देखा कि दोनों वीडियोस लगभग लगभग बराबर व्यूज़ के थे, लेकिन दोनों की आय जो है, इनकम है, उनमें दोनों में अंतर था। एक में छियालीस रुपये और एक में इकसठ रुपये। अब जो फ़र्क था वो मैं आपको सही से बता देता हूँ। आपका कंटेंट किस कैटेगरी का है, क्या टाइटल है, तो सबका CPM है वो अलग-अलग होता है। कॉस्ट पर मिलियन व्यूज़ जो होते हैं वो सबका अलग-अलग होता है। तो पहले तो मैं ये बात क्लियर कर दूं कि यूट्यूब सिर्फ व्यूज़ के पैसे नहीं देता है। अगर आपका चैनल मोनेटाइज ही नहीं है तो भी उस तो उस पर कितने भी व्यूज़ आते रहें पैसे तो नहीं मिलेंगे ना।
पैसे मिलते हैं आपको उस पर चलने वाले ऐड के। अब हर वीडियोज़ पर समान रूप से ऐड नहीं चलते हैं। अब हर वीडियोज़ जो अलग अलग वीडियोज़ हैं उनके टाइटल भी अलग होते हैं, तो हर टाइटल का जो CPM है वो अलग होता है। मतलब किसी वीडियो पर ज़्यादा ऐड चल जाते हैं, किसी पर कम चलते हैं, तो इस हिसाब से भी यूट्यूब उसका पेमेंट करता है। बात ये भी समझने की है कि आपका वीडियो की लेंथ कितनी है। अगर आपका वीडियो आठ मिनट से छोटा है तो उस पर एक ऐड चलेगा, अगर आठ मिनट से ऊपर है तो उस पर एक से ज़्यादा ऐड चलेंगे, या फिर आप उसमें मैनुअल ऐड लगा भी सकते हैं। तो इस हिसाब से वो वीडियो की जो आय है वो अलग होगी, एक हज़ार व्यूज़ पर ही अलग होगी। मैंने आपको जैसा कि इस वीडियो में दिखाया कि आ, दोनों ही वीडियोस मेरे आ, एक तेरह मिनट के करीब था और एक छब्बीस मिनट के करीब था, तो दोनों की इनकम अलग थी। तो ये निर्भर करता है कि आपका अगर वीडियो ज़्यादा लंबा है तो उस पर ज़्यादा एड्स चलेंगे तो ज़्यादा कमाई होगी। तो एक हज़ार व्यूज़ पर दोनों की आय अलग अलग होगी। तीसरी बात आती है कि कॉमन तौर पर अगर जनरली देखा जाए तो एवरेज तौर पर देखा जाए तो यूट्यूब व्यूज़ के कितने रुपए दे देता है। तो अगर दस हज़ार व्यूज़ की मैं बात करूं तो दस हज़ार व्यूज़ पर तकरीबन चार डॉलर तो मिल ही जाते हैं, कभी-कभी एक डॉलर ही मिलता है। तो ये समान रूप से नहीं है, क्योंकि मैंने आपको दिखाया इस वीडियो में कि हर वीडियो की जो कमाई है वो अलग होती है। किसी वीडियो पर ज़्यादा एड्स आते हैं, किसी पर कम आते हैं। अब ये भी निर्भर करता है कि किस कंट्री से देखा गया है। अगर इंडिया से देखा गया है तो उसका जो CPM है वो कितना है, दूसरे कंट्री से देखा गया है तो कितना है। कभी-कभी ऐसा होता है कि इंडिया से पाँच एड्स देख लिए गए हों और जहाँ का CPM ज़्यादा है, जैसे कि मान के चलिए इंडोनेशिया का CPM ज़्यादा है, तो इंडोनेशिया से अगर किसी ने देखा तो पता चला कि वो एक ही आ, मतलब एक ही ऐड में उन पांच ऐड से ज़्यादा इनकम हो गई। तो ये सब अलग-अलग हैं। यूट्यूब पर ये समान रूप से नहीं कहा जा सकता कि 1000 व्यूज़ के यूट्यूब आपको इतने ही रुपए देता है। लेकिन अगर मैं कॉमन सिनेरियो की बात करूं तो अगर आपका वीडियो 8 मिनट की लेंथ से ऊपर है, 8 मिनट से ऊपर का लेंथ का बनाया हुआ है, तो अगर उस पर 10,000 व्यूज़ आ जाते हैं तो उस पर लगभग चार डॉलर बन जाते हैं आपके। तो चार डॉलर को आप कन्वर्ट कर सकते हैं, लगभग वही तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये शायद बैठेंगे। और अगर आपका वीडियो आठ मिनट से छोटा है तो उस पर एक ही ऐड चलेगा, तो एक ऐड के हिसाब से उस पर हो सकता है कि एक ही डॉलर बने या हो सकता है दो बने, तो मान सकते हैं कि दो डॉलर के समथिंग बन जाएंगे। तो 5000 व्यूज़ पर मान लीजिए कि आपका अगर छोटा वीडियो है चार मिनट पाँच मिनट का, तो 5000 व्यूज़ का लगभग सत्तर अस्सी रुपये।
ऐसा ही होगा। आठ मिनट से नीचे है तो उस पर एक ही ऐड चलेगा। तो एक ऐड के हिसाब से अगर एक हज़ार व्यूज़ की बात करूं तो उसकी ज़्यादा कोई कमाई नहीं होती, ज़्यादा ज़्यादा दस पंद्रह रुपये या बीस रुपये या हद से हद पच्चीस रुपये। इससे ज़्यादा एक हज़ार व्यूज़ पर यूट्यूब आपको मतलब उससे ऐड ही नहीं उतने चलेंगे तो मतलब कहाँ से उसमें इतनी इनकम होगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे दूसरों के साथ भी शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे भी आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की जानकारी और अपडेट्स मिल सके। मैं हूं कुलदीप और मिलूंगा एक और नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए, अच्छे रहिए।